नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। राजस्थान का current affairs हम पढ़ रहे थे। जनवरी, फरवरी और मार्च 2023 का कंटेंट हम समाप्त कर चुके हैं, यानी कि कल की जो क्लास हुई थी, यानी कि पुरानी जो क्लास हुई थी, लास्ट क्लास जो कि क्लास नंबर 17 थी, उसमें हमने मार्च 2023 का जो current affairs है वो लगभग लगभग समाप्त कर दिया है। दो चार क्वेश्चन उसके बचते हैं, वो लास्ट में एक साथ जब सारी कंटेंट यानी कि सारी क्लासेस कंप्लीट हो जाएंगे, उसमें जिस महीने में जो भी बचा है कुछ एक आध क्वेश्चन बच सकता है तो उसको लास्ट में ले लेंगे। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं और ये है अप्रैल 2023। तीन महीने का हम समाप्त कर चुके हैं राजस्थान का current affairs. आज से शुरू करते हैं अप्रैल 2023। देखते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन क्या है। राजस्थान ग्रामीण परिवार आजीविका ऋण योजना के अंतर्गत आवेदक को दी जाने वाली अधिकतम ऋण राशि कितनी हो सकती है? ये जो योजना है राजस्थान ग्रामीण परिवार आजीविका ऋण योजना, ये योजना ग्रामीण क्षेत्रों में, नाम में ही पता चल रहा है ग्रामीण परिवार, ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसे लोग जो पांच वर्ष से निवास कर रहे हैं, राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्रों में पांच वर्ष से निवासी हैं, साथ ही साथ इस योजना में उनको अकृषि कार्य के लिए, यानी कि कृषि के अलावा बाकी जो काम है, जो भी उद्योग धंधे हैं, हस्तशिल्प वगैरह के जो काम है, अकृषि कार्यों के लिए और ब्याज मुक्त ऋण इसमें प्रदान किया जाता है, यानी कि जो ऋण दिया जाएगा उस पर कोई ब्याज नहीं लिया जाएगा। कुल इस योजना के अंतर्गत डेढ़ लाख परिवार इनको लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा गया है सरकार द्वारा कि डेढ़ लाख परिवारों को राजस्थान सरकार इस योजना के तहत लाभान्वित करेगी और इस तरह से योजना के द्वारा कुल तीन हजार करोड़ रुपए इतने का कुल इतना, यानी कि इन डेढ़ लाख परिवारों को सरकार का लक्ष्य है कुल तीन हजार करोड़ रुपए का ऋण दिया जाएगा। किस योजना के तहत? राजस्थान ग्रामीण परिवार आजीविका ऋण योजना। इस योजना की सारी जानकारी जो फैक्चुअल चीजें हैं वो यहाँ है कि भाई इसमें पाँच साल से जो राजस्थान का निवासी है उसको ऋण दिया जाएगा। अकृषि कार्य होना चाहिए, यानी कृषि के अलावा बाकी जो छोटे मोटे जो भी उद्योग धंधे हैं उनसे जुड़ा हुआ हो। ऋण जो दिया जाएगा ब्याज मुक्त होगा, सरकार द्वारा कोई इस पर ब्याज नहीं लिया जाएगा। कुल मिलाकर डेढ़ लाख परिवार लाभान्वित किए जाएंगे और तीन हजार करोड़ कुल ऋण दिया जाएगा। कह सकते हैं कि योजना का कुल बजट ये है। <clears throat> इतनी सारी डिटेल में जानकारी इसलिए क्योंकि योजनाओं से संबंधित ही ऐसा क्वेश्चन है जो डिटेल में पूछा जा रहा है बार बार current affairs में, चाहे वो फ्लैगशिप योजना हो चाहे वो दूसरी कोई योजना हो, तो योजना के जो खास खास पैरामीटर हैं वो डिटेल में ऑप्शन में पूछे जा रहे हैं, तो आपको योजना थोड़े अच्छे से पढ़नी है। अब इसमें केवल एक ही चीज यहाँ बाकी है, वो आपसे क्वेश्चन में पूछी गई है कि आवेदक को अधिकतम ऋण राशि कितनी दी जाएगी। तो इसमें जो ऋण राशि की रेंज है <clears throat> वो है पच्चीस हजार से दो लाख।
रुपए। तो न्यूनतम कितना पूछा जाए अगर तो पच्चीस हजार, अधिकतम कितना तो दो लाख। यहाँ क्या पूछा है, अधिकतम यानी कि दो लाख रुपए। वैसे भी अगर आप खुद सोचें कि अगर आपको Current Affairs से थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन बनाना है, थोड़ा टफ क्वेश्चन बनाना है, तो योजना वाला ही पार्ट एक ऐसा है जहां आप क्वेश्चन थोड़ा सा डिटेल में पूछ सकते हैं, यानी कि बारीक जानकारियां पूछ सकते हैं। बाकी कौन चर्चा में रहा, यानी कि कौन सा स्थान चर्चा में रहा, कौन सा पुरस्कार मिला, कौन सा खिलाड़ी रहा चर्चा में, तो इन पर सीधे सीधे सिंपल क्वेश्चन बनते हैं। टफ क्वेश्चन एक योजनाओं से ही पूछा जा रहा है, पिछले पेपर भी आप देख सकते हैं। आगे है मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट योजना है। कौन सी? निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एक तो ये नए वाले बजट में यानी कि दो हज़ार तेईस चौबीस का जो बजट आया इसी में इसकी घोषणा की गई थी। दूसरी बात, जो महंगाई राहत कैंप में दस योजनाएं शामिल हैं उनमें से एक ये भी है। महंगाई राहत कैंप में जो दस योजनाएं हैं, दस की दस आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। और उनमें भी जो नई योजना है, जैसे कि एक तो हो गई अन्नपूर्णा फूड पैकेट, एक हो गई जैसे कि कामधेनु पशु बीमा, या जो निःशुल्क बिजली योजना, या गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना, इस तरह की जो नई घोषणाएं हैं वो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से पढ़नी है। तो इसके सारे जो पॉइंट्स हैं वो आप देखिए और बताइए इनमें कौन सा सही नहीं है। ऑप्शन ए है कि इसके तहत प्रदेश के लगभग एक दशमलव शून्य छः करोड़ परिवारों को लाभान्वित किया जाएगा। दूसरा ऑप्शन है प्रदेश के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े परिवार इसके तहत पात्र होंगे। योजना का पर्यवेक्षण सहकारिता विभाग द्वारा किया जाएगा। और चौथा ऑप्शन है प्रत्येक पैकेट में दाल, चावल, चीनी, खाद्य तेल और मसाले सम्मिलित होंगे। <coughs> ये तो आपको सभी पता है, बजट की घोषणा है। और इसके द्वारा एक दशमलव शून्य छः जो है इतने परिवारों को, इतने करोड़ परिवारों को लाभान्वित किया जाएगा। पहली वाली बात सही है, यहाँ पूछा है कि सही नहीं है। प्रदेश के राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जो जुड़े परिवार हैं वो इसके तहत लाभान्वित होंगे, तो ये बात भी सही है। <clears throat> योजना का पर्यवेक्षण सहकारिता विभाग द्वारा किया जाएगा, ये वाली बात भी सही है। चौथा ऑप्शन फिर ये है, इसमें क्या गलत है? इसमें गलत ये है कि योजना में यानी कि फूड पैकेट में चावल शामिल नहीं है, इसमें है दाल, चीनी, नमक, खाद्य तेल और मसाले, ये सभी इस पैकेट में दिए जाएंगे। प्रत्येक पैकेट की कीमत कितनी है? एक पैकेट में जो लागत होगी, कीमत यानी कि लाभार्थी को नहीं देना, लाभार्थी के लिए निःशुल्क है, लेकिन सरकार द्वारा लागत कितनी है? लागत किसकी? एक पैकेट में जो सामग्री है इसमें एक एक किलो दाल, चीनी, नमक होगा, एक लीटर खाद्य तेल होगा और मसाले होंगे। तो इस एक पैकेट की लागत कितनी है? तीन सौ सत्तर रुपये। और इस योजना पर सरकार का मासिक व्यय कितना होगा?
तो ये होगा तीन सौ बानवे करोड़ रुपए। जबकि जो बजट में घोषणा की गई थी कि पूरी योजना पर कुल कितना खर्चा है तो वो लगभग 3000 करोड़ के आसपास है, उससे अब कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा क्योंकि मासिक व्यय कितना हो रहा है, तीन सौ बानवे करोड़ रुपए। सारी जानकारियाँ लिखी हुई हैं, योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे ही मिलती जुलती यानी कि इसी तरह की एक योजना जो कि नए बजट में घोषित की गई और महंगाई राहत शिविर में भी शामिल है। कौन सी? मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना। अभी अभी उदाहरण आपके सामने है जो कि सेकंड ग्रेड का री एग्जाम हुआ, उसमें ऐसे ही डिटेल में उसके पैरामीटर पूछे गए हैं। उस क्वेश्चन को भी आज हमने क्लास में रखा है कि उसमें क्या पूछा गया था। Indira Gandhi gas cylinder subsidy योजना के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ये भी बजट की नई घोषणा है, महंगाई राहत शिविर में शामिल है, तो ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। पूरी पूरी संभावना है कि इन तीन चार योजनाओं में से किसी ना किसी एक से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Indira Gandhi gas cylinder subsidy योजना के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। योजना का प्रारंभ 1 अप्रैल 2023 से हुआ। इसके तहत प्रदेश के बीपीएल परिवार तथा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में पंजीकृत परिवार पात्र होंगे। योजना से प्रदेश के लगभग एक दशमलव शून्य छह करोड़ परिवार लाभान्वित होंगे और लाभार्थियों को पाँच सौ रुपये में घरेलू गैस सिलेंडर उपलब्ध हो सकेगा। चार पांच फैक्चुअल जानकारी है, तो ये तो आप सभी को पता है, ये तो इजी ऑप्शन हो गया कि पाँच सौ रुपये में घरेलू गैस सिलेंडर काफ़ी इस चीज़ को हाईलाइट किया गया है, तो ये तो सबको पता है, ये सही है। क्या योजना 1 अप्रैल 2023 से प्रारंभ हुई? तो ये वाली बात भी सही है। प्रदेश के जो बीपीएल परिवार हैं या फिर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में जो शामिल परिवार हैं उनको लाभान्वित किया जाएगा, तो ये बात भी सही है। फिर गलत क्या हुआ? एक दशमलव शून्य छः करोड़। इस योजना में इतने नहीं बल्कि इस योजना में है छिहत्तर लाख। दोनों में अंतर ध्यान रखें आप, इसमें छिहत्तर लाख परिवार लाभान्वित होंगे, किसमें? सिलेंडर वाली योजना में। और जो हमने फूड पैकेट देखे हैं वहाँ ये सही है आंकड़ा, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, मिलता जुलता आंकड़ा है, आपको लगेगा कि हाँ ऐसा ही कुछ था, लेकिन योजना भूल जाएंगे कि इतने परिवार कौन सी योजना में थे। तो एक दशमलव शून्य छः ये हैं फूड पैकेट के लिए, और सिलेंडर के लिए जो है वो कितने परिवार हैं? छिहत्तर लाख परिवार। इसमें जो पात्र होंगे वो कौन से हैं? जो बीपीएल परिवार हैं या फिर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में शामिल परिवार हैं। और इसमें जो पात्र होंगे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में जो जुड़े हुए परिवार हैं वो इसके तहत पात्र होंगे। बढ़े आगे, दोनों तीनों काफी इंपॉर्टेंट योजना है। एक अपराधी एक पुलिसकर्मी योजना निम्नलिखित में से किस जिले की पुलिस द्वारा प्रारंभ की गई है? ये एकदम फैक्चुअल सिंपल क्वेश्चन है, यानी जैसा मैं आपको कह ही रहा था योजनाएं वाला ही क्वेश्चन थोड़ा टफ बनता है, बाकी सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं। कौन सा कार्यक्रम कौन से जिले में संचालित है, या उस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है, या कौन सा खिलाड़ी चर्चा में रहा, उसका स्थान कौन सा है, कहाँ से वो संबंधित है, या किस खेल से संबंधित है, या कौन से इवेंट में कौन सा पुरस्कार उन्होंने जीता है।
तो यहाँ आप देखते हैं कौन सी पुलिस द्वारा संचालित है एक अपराधी एक पुलिसकर्मी योजना। ये है कोटा पुलिस द्वारा संचालित। कोटा पुलिस के जो अलग अलग थाने हैं वहाँ जो पहले से रिकॉर्डेड अपराधी हैं उनके रिकॉर्ड की जांच पड़ताल एक एक पुलिसकर्मी को एक एक अपराधी के ऊपर सौंपा गया कार्यक्रम है जिसका नाम है एक अपराधी एक पुलिसकर्मी योजना। आगे है पीएम श्री योजना में चयनित सरकारी विद्यालयों की संख्या के आधार पर राजस्थान का देश भर में कौन सा स्थान है? तो पीएम श्री का मतलब क्या है? पहले पीएम का मतलब तो प्रधानमंत्री है ही, श्री यानी कि इस योजना का एक बार मैं शॉर्ट में नाम लिखता हूँ, पीएम श्री में एस एच आर आई, इसका मतलब क्या है? ये एस एच का मतलब है schools, schools R schools for, R का मतलब है राइजिंग यानी कि उभरते हुए, और आई मतलब इंडिया। ये योजना है स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया, केंद्र सरकार द्वारा संचालित योजना है, जिसका उद्देश्य क्या है या नाम में क्या पता चल रहा है कि उभरते भारत के लिए विद्यालय कैसे होने चाहिए, राइजिंग इंडिया के लिए स्कूल्स कैसे होने चाहिए। तो कैसे होने चाहिए उभरते भारत के लिए, जिनमें नई नई टेक्नोलॉजी का यूज किया गया हो, आधुनिक तरीके से उनके क्लासरूम बने हुए हों, खेल वगैरह की सुविधाएं हों, एक्स्ट्रा करिकुलर जो भी एक्टिविटी है वो सारी वहाँ उपलब्ध हों, इसको शामिल किया गया है पीएम श्री योजना में। अब इस योजना के तहत सर्वाधिक विद्यालयों की या जो सरकारी विद्यालय चुने गए हैं अलग अलग राज्यों से। योजना में क्या किया जाता है, केंद्र सरकार द्वारा अलग अलग राज्यों के कुछ विद्यालयों को चुना जाता है और वहां का डेवलपमेंट फिर केंद्र सरकार द्वारा इस योजना के तहत किया जाता है। ये केवल सरकारी विद्यालयों पर लागू है और इसमें सबसे ज़्यादा जो सरकारी विद्यालय चुने गए हैं वो है राजस्थान से, यानी कि राजस्थान का इसमें पहला स्थान है। राजस्थान के पहले चरण में, यानी कि पहले चरण में राजस्थान के 402 सरकारी स्कूल चुने गए और कुल मिलाकर अभी तक 718 विद्यालय चुने जा चुके हैं। ये प्रथम चरण में है, ये कुल आंकड़ा है, 718 विद्यालय चुने जा चुके हैं और राजस्थान इस आधार पर पहले स्थान पर है। स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज योजना का संबंध निम्नलिखित में से किस जलाशय से है? क्या है योजना? पहले तो स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज ये योजना है कि अलग अलग जो जलाशय हैं इनमें शहर का गंदा पानी बहकर वहां ना पहुंच जाए, वहां ना मिल जाए, बारिश के साथ भी जो नालियों का पानी बहकर पहुंच जाता है जलाशय में, इसको रोकने के लिए योजना संचालित है। और ये कौन से तालाब को या कौन से जलाशय को या झील भी कह सकते हैं, जलाशय में सभी आ जाते हैं, झील तालाब, जो भी जल का आशय है, जो जल का भंडार है। तो इसका उत्तर है क्या? पुष्कर। पुष्कर धार्मिक महत्व का भी है, पर्यटन महत्व का भी है, इसलिए इसको संरक्षित करने के लिए पुष्कर जो आ, सिटी है उसके आसपास के क्षेत्र का जो भी गंदा पानी है उसको इस लेक में यानी कि पुष्कर झील में पहुंचने से रोकने के लिए ये योजना संचालित है।
फिर है महंगाई राहत कैंप के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। ये वाला पॉइंट भी यानी कि महंगाई राहत शिविर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि एक तो महंगाई राहत शिविर में शामिल 10 योजनाएं हैं, तो एक तरफ तो वो 10 योजनाओं की जानकारी इंपॉर्टेंट है, एक महंगाई राहत शिविर अपने आप में क्या है, कब शुरू हुआ, कितनी योजनाएं शामिल हैं, कहाँ से शुरुआत हुई, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें शामिल 10 योजनाएं भी इंपॉर्टेंट हैं। इनकी शुरुआत 1 अप्रैल 2023 से हुई, पहला ऑप्शन यहाँ पूछा गया है, सही नहीं है। दूसरा है इसमें कुल 10 योजनाएं शामिल हैं। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना इसके अंतर्गत शामिल नहीं है और जयपुर की महापुरा ग्राम पंचायत से इनका शुभारंभ हुआ है। तो इसमें एक ही कथन है जो सही नहीं है, वो है 24 अप्रैल से ये शुरू हुआ, ना कि 1 अप्रैल से। 24/4/23 से शुरू हुआ, कब तक संचालित हुए, बड़े स्तर पर ये चलते रहे 30 जून 2023 तक। जिला मुख्यालय पर अभी भी इसमें कैंप संचालित हैं, एक आध कैंप अभी भी चल रहे हैं। तो इसका उत्तर क्या हुआ, पहला वाला, यानी कि ये सही नहीं है, 1 अप्रैल से नहीं, ये 24 अप्रैल से शुरू हुई। अब 1 अप्रैल भी अभी हमने पढ़ा था, कौन सी योजना 1 अप्रैल से शुरू हुई? 1 अप्रैल से शुरू हुई Indira Gandhi gas cylinder subsidy योजना। तो सारी जो डेट है या सारे जो आंकड़े हैं मिलते जुलते हैं, ये इस योजना का है, ये इससे पहले वाली योजना का था, इसमें 76 लाख परिवार हैं। तो कंफ्यूज ना हो, सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। 24 अप्रैल से शुरू हुए हैं महंगाई राहत कैंप, 30 जून तक संचालित रहे। जयपुर की महापुरा ग्राम पंचायत से ही ये शुरू हुए थे, ये बात सही है। और इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना इसमें शामिल नहीं है, तो यानी कि ये बात सही है। जबकि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना इसमें शामिल है, शहरी क्रेडिट कार्ड नहीं है। यहाँ तक आपको सही सही सा लगेगा, तो अगर पढ़ें क्वेश्चन का जो ऑप्शन है थोड़ा सा ध्यान से पढ़ें। इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना शामिल नहीं है, जबकि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना इसमें शामिल है। मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना, बीच में एक शब्द मिसिंग है, कामधेनु पशु बीमा योजना 2023 के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? ये क्वेश्चन भी एज इट इज लिया है, जहां किसमें पूछा गया था, अभी अभी जो ग्रेड सेकंड वाला एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा गया। किस पर है ये? तो ये है मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना, ये भी नई घोषणा है, इस पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है। अन्नपूर्णा फूड पैकेट पर नहीं पूछा तो हो सकता है उस पर पूछ लिया जाए। Indira Gandhi gas cylinder subsidy पे नहीं पूछा तो हो सकता है आगे उस पर पूछ लिया जाए। तीनों चारों इक्वली ही इंपॉर्टेंट है। अब जो पूछा गया आप देख सकते हैं कि आरपीएससी ने क्या पूछा, डिटेल में क्या क्या ऑप्शन दिए थे। पहला ऑप्शन क्या है, इस योजना के तहत प्रत्येक पशु के बीमा की सीमा अधिकतम चालीस हजार रुपये है, तो ये बात सही है। इसमें दो दुधारू पशुओं का बीमा किया जाता है। दुधारू होना जरूरी है, यानी ऐसा नहीं है कि केवल कोई भी गाय है या कोई भी भैंस है उसका बीमा हो जाएगा, दुधारू होना जरूरी है। तो दुधारू गाय और दुधारू भैंस, केवल इन्हीं दो पशुओं का इसमें बीमा किया जाता है। यानी कि और जो है जैसे कि बकरी वगैरह इसमें शामिल नहीं है, पहले केवल गाय थी, अब बाद में इसमें भैंस को भी शामिल किया गया है। दो दुधारू पशुओं का एक परिवार के लिए, यानी कि एक पशुपालक के परिवार के अधिकतम दो पशुओं का बीमा किया जा सकता है, या तो गाय हो या भैंस हो या दोनों एक एक हो सकती हैं। एक पशुपालक जिसकी वार्षिक आय आठ लाख रुपए से अधिक है, उसे इस योजना के तहत प्रत्येक पशु के लिए अधिकतम पाँच सौ रुपये प्रतिवर्ष प्रीमियम देना होगा। अब इसमें एक आ, एक क्लॉज है और वो क्या है, अगर पशुपालक की आय आठ लाख रुपए से कम है तब उसको कोई भी बीमा प्रीमियम नहीं देना, यानी कि उसके लिए योजना निःशुल्क है। लेकिन आठ लाख रुपए से अगर उसकी जो इनकम है, वार्षिक इनकम वो ज़्यादा है, तब उसको प्रत्येक पशु के लिए वार्षिक 500 नहीं बल्कि 200 रुपये बीमा प्रीमियम देना होगा। क्वेश्चन का उत्तर तो यही है, यानी कि ये वाला कथन सही नहीं है। इस योजना से 20 लाख से अधिक पशुपालकों को लाभ होने की अपेक्षा है, ये बात भी सही है। और राज्य के वर्ष 2023-24 के लिए बजट में इस योजना के व्यय के लिए 750 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया, तो ये बात भी सही है। केवल ऑप्शन बी जो है ये गलत है। अब आप देख सकते हैं कितनी डिटेल में चीज़ें पूछी है, यानी कि जो माइक्रो एनालिसिस है ऐसी योजना को आपको जरूरी है जो बहुत ज़्यादा चर्चा में है। महंगाई राहत कैंप की दस योजना है या राज्य सरकार की जो फ्लैगशिप योजना है वो सभी आपको अच्छे से पढ़नी चाहिए। तो चालीस हज़ार रुपये का बीमा है, दो पशुओं का, गाय और भैंस, या दो गाय और दो भैंस। आठ लाख से कम अगर वार्षिक आय है उसके लिए निःशुल्क है योजना, आठ लाख से अधिक है तो उसको दो सौ रुपये अधिकतम प्रत्येक पशु के लिए, कुल मिलाकर दोनों के लिए नहीं बल्कि प्रत्येक पशु के लिए दो सौ रुपये बीमा प्रीमियम देना होगा। योजना में लाभान्वित जो पशुपालक हैं कितने हो सकते हैं अधिकतम बीस लाख, और इससे इसका बजट रखा गया एक वर्ष के लिए कितना, सात सौ पचास करोड़ रुपए। अगर आपको याद हो तो सबसे पहला जो क्वेश्चन था ये वाला, इसमें मैंने यहाँ डेढ़ लाख परिवार इसलिए लिखा है क्योंकि इस तरह का ऑप्शन भी दिया गया है। क्वेश्चन में पूछ लिया गया कि कुल लाभान्वित परिवार इससे कितने किए जाएंगे, तो इसमें है डेढ़ लाख। कुल योजना पर व्यय कितना किया जाएगा, तीन हजार करोड़ रुपए, ब्याज मुक्त ऋण होगा और अकृषि कार्यों के लिए होगा। ये हुआ सेकंड ग्रेड वाला क्वेश्चन। इसके बाद आगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, केंद्र सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा शास्त्रीय संगीत समारोह श्रुति अमृत का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सीधा आपको अगर याद है तो आप आंसर कर पाएंगे। ये है जोधपुर में इसका आयोजन किया गया, कब? उनतीस और तीस अप्रैल को। अभिलाषा कार्यक्रम का संचालन निम्नलिखित में से किस जिला प्रशासन द्वारा किया जा रहा है? जालौर, उदयपुर, अलवर या दौसा? इसका उत्तर है उदयपुर। इसमें एक और चीज पूछी जा सकती है कि कार्यक्रम है क्या, तो ये जो बालिकाएं और महिलाएं हैं उनको सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग सिखाने के लिए ये कार्यक्रम संचालित है। सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग किनको? तो बालिकाएं और महिलाएं जो भी हैं उनको सिखाने के लिए ये कार्यक्रम संचालित है। सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग इसमें सिखाई जाएगी। उदयपुर जिला प्रशासन द्वारा संचालित है। नाम क्या है? अभिलाषा कार्यक्रम। तो ये आज की क्लास के जो 10 क्वेश्चन हैं वो यहाँ समाप्त हो गए। अब जो हमारी पुरानी क्लास थी, मार्च वाली लास्ट क्लास थी, एक बार उसको भी रिवाइज कर लेते हैं। देखते हैं उस क्लास का पहला क्वेश्चन क्या था कि राज्य सरकार की कौन सी योजना को राष्ट्रीय स्तर पर गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये योजना थी पालनहार। बाकी जो ये दो योजनाएं हैं यानी कि उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना और मुख्यमंत्री कन्यादान, इन दोनों को सिल्वर अवार्ड दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय महिला उत्कृष्टता सम्मान से सम्मानित किया गया? यह है नीलम गोयल, डॉक्टर नीलम गोयल, जो कि भारत की परमाणु सहेली या परमाणु सखी भी इनको कहा जाता है। किस संस्थान को देश का प्रतिष्ठित स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्रदान किया गया? ये राज्य अंग और ऊतक प्रत्यारोपण संस्थान, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं सोटो, इसको ये प्रदान किया गया। और इसकी स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2019 में। कहाँ हुई थी? तो वो जयपुर का सवाई मानसिंह जो अस्पताल है वहाँ इसकी स्थापना की गई। I start Rajiv Gandhi innovation award के दौरान निम्नलिखित में से किसे राज्य के स्टार्टअप इकोसिस्टम में सबसे शीर्ष नवाचारी व्यापक विचार उत्पन्न करने वाली कंपनी के रूप में चुना गया? ये थी फ्लिका इंडिया, जो कि टायर मैनेजमेंट से संबंधित है, स्टार्टअप कंपनी है। दिल्ली बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा कृति भारती को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड प्रदान किया गया। तो कृति भारती का संबंध कहाँ से है ये पूछा गया है आपको, तो इनका संबंध है जोधपुर से। पचहत्तरवें खनिज दिवस के अवसर पर निम्नलिखित में से किस खदान को भारत सरकार के खान मंत्रालय द्वारा प्रतिष्ठित 5 स्टार रेटिंग पुरस्कार प्रदान किया गया? तो 4 खदानों को प्रदान किया गया, 3 के नाम यहाँ हैं, यानी कि उपर्युक्त सभी तो है ही। चौथी खदान जो है वो है रायपुर दरीबा। ये भी उदयपुर की है, ये भी उदयपुर की है, ये भी उदयपुर की है, और ये कहाँ है? तो ये है अजमेर। ब्राजील में आयोजित डेफ ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले अभिनव शर्मा का संबंध किस स्थान से है? बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, जयपुर से संबंधित है। ब्राजील में जो डेफ ओलंपिक हुआ उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता और अभी इनकी वर्ल्ड रैंकिंग क्या है? तो नंबर 1। पूरी उड़ीसा में आयोजित हुआ एक भारत श्रेष्ठ भारत शूटिंग बॉल चैंपियनशिप में राजस्थान की महिला टीम ने किस टीम को हराकर स्वर्ण पदक जीता? तो राजस्थान की महिला टीम ने पुडुचेरी और दमनदीप को हराया, स्वर्ण पदक जीता। राजस्थान खो खो लीग के दूसरे संस्करण का शुभंकर निम्नलिखित में से क्या है? तो खो खो लीग का संस्करण, दूसरे संस्करण का शुभंकर रखा गया सुल्तान। शेरू है राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक का, क्रोको है चंबल रिवर फ्रंट, फ्रंट का। छठे फेडरेशन कप वुशु प्रतियोगिता में राजस्थान की टीम कौन से स्थान पर रही? तो इसमें राजस्थान की टीम रही पहले स्थान पर।
तो इसके साथ ही कल की क्लास के 10 क्वेश्चन हमने रिवाइज किए और आज की क्लास के शुरुआत के 10 क्वेश्चन हमने पढ़े हैं। योजनाओं वाला जो पोर्शन है, यानी कि अप्रैल 2023 में क्या कुछ नई योजनाएं लॉन्च हुई या फिर पुरानी योजनाओं में कुछ परिवर्तन किया गया है, कुछ अपडेट किया गया है, वो आज हमने शुरुआत की है। आज से शुरू कर दिया हमने अप्रैल 2023, इसी को कंटिन्यू करेंगे अब अगली क्लास में। धन्यवाद।